हेलो फ्रेंड्स, welcome. इस वीडियो के साथ मैं एक नई सीरीज शुरू कर रहा हूं जिसमें मैं आपको एकदम Zero से maths सिखाऊंगा। तो ये जो सीरीज है, अगर आप किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उसमें बहुत काम आएगी। अगर बहुत टाइम पहले आप मैथ्स छोड़ चुके हो या मैथ्स में आपको प्रॉब्लम होती है, आपको मैथ्स का लेवल एकदम Zero है, तो मैं वहां से ये सीरीज शुरू कर रहा हूं। वहां से आपको मैथ्स सिखाना शुरू करूंगा। और आज के वीडियो में आप सीखेंगे दशमलव की संख्याएं को कैसे जोड़ते हैं और कैसे उन्हें घटाते हैं, और फिर इसी तरह से और वीडियोस आते रहेंगे। अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आए तो आप प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियोस को शेयर कीजिएगा। तो मैं शुरू करता हूं। देखिए आपके सामने ये संख्याएं हैं, तो इनमें पहले इतनी संख्याओं को हम जोड़ेंगे और फिर घटाएंगे। तो सबसे पहले इन्हें जोड़ना है। देखो तो इस संख्या में इसे जोड़ना है तो 2.056 में ये जोड़ना है, तो ये बड़ा आसान है, 0.375। ठीक है, जोड़ने और घटाने में एक चीज आप हमेशा याद रखना, एक रूल याद होना, याद आपको होना चाहिए कि पॉइंट के नीचे पॉइंट आता है। ये चीज हमेशा ध्यान रखना, पॉइंट के नीचे पॉइंट आएगा, ये रूल बिल्कुल माइंड में रखना। तो देखो पॉइंट के नीचे पॉइंट हमने लगाया तो ऐसा हो गया, ठीक है। इसके बाद इन्हें हमने प्लस करना है, तो ये होगा छह और पांच ग्यारह का एक हासिल एक, सात और पांच बारह और एक तेरह का तीन हासिल एक, तीन और एक चार और ये दो। तो I hope आपको जोड़ना तो आता होगा बेसिक, लेकिन यहां पे मैंने आपको बताया कि कैसे दशमलव की संख्या ये है, इसको जोड़ेंगे। अब इस संख्या पे आ जाओ। मैंने आपको क्या कहा था कि दशमलव के नीचे दशमलव होना चाहिए। तो सबसे पहले ये जो संख्या है 3.5, इसको मैंने लिख दिया है। इस संख्या को इस तरह से लिखो कि दशमलव के नीचे दशमलव आए, तो ये लिख दिया मैंने 0.321। ओके, अब ऐसे इसको लिखना है कि दशमलव के नीचे दशमलव आए, तो वो ये हो गया है। और अब इसे प्लस करना है तो ये 1 हो गया, दो और दो चार, आठ तीन ग्यारह और पांच सोलह का छह हासिल एक और तीन और एक चार, ये हमारा आंसर आ गया है। ठीक है, तो बस आप याद रखना दशमलव के नीचे दशमलव रखना है। अब जैसे ये संख्या है इसको हमें जोड़ना है, तो कैसे जोड़ेंगे देखो। अब आप ये कह रहे होंगे कि सर यहाँ पे तो आपने 1 लिखा है, यहाँ पे दशमलव तो है नहीं, तो हम दशमलव के नीचे दशमलव कैसे रखेंगे। तो यहाँ पे ये जो संख्या है पहले तो इसे लिखते हैं 0.015। अब हमने इसे 1 को लिखना है, तो 1 देखो एक बात ध्यान रखना, जिसमें कोई दशमलव न हो उसका दशमलव हम पीछे मानते हैं, तो ये लिखेंगे हम 1 बस। ठीक है, क्योंकि इसका दशमलव यहां पे है। तो जहां आपको दशमलव न दिखे, पॉइंट न दिखे, तो ये समझना कि उसका पॉइंट जो है उसके तुरंत पीछे है। अब ये लिख दिया हमने 5.2, क्योंकि पॉइंट के नीचे पॉइंट आना चाहिए। ठीक है, अब बस इसे यहाँ पे प्लस करना है, तो ये प्लस करके आएगा पांच। अब ध्यान रखना, नंबर के नीचे नंबर का ध्यान रखना, ठीक है, कहीं आप एक में दो को ना जोड़ देना। ये वन बिल्कुल अलग से, ये वन आएगा, टू का Zero में प्लस होगा तो टू आएगा, और पांच और एक छह आ गया है, तो इसको हम ऐसे प्लस करेंगे। ये समझ आ गया आपको, ठीक है। इसके बाद हमारे पास ये क्वेश्चन है, अब इसे प्लस करना है। तो देखो पहली बात तो इस संख्या को लिखो, ये हमने लिख दिया है। अब इस संख्या को में दशमलव नहीं है तो हम पॉइंट के नीचे पॉइंट कैसे लगाएंगे जब पॉइंट यहां नहीं है। तो जैसे मैंने बताया था, जब पॉइंट यहां पे नहीं होता है तो ये मानते हैं कि पॉइंट यहां पे है, ठीक है ना। ये तो ये हो जाएगा, देखो पॉइंट अगर हम यहां पे रखें तो क्या हो जाएगा, Zero Zero एंड फाइव, तो ये फाइव हंड्रेड को हम ऐसे लिख देंगे। अब है सेवन पॉइंट सिक्स और अब इसको प्लस कर देंगे, सिक्स है, सात छह तेरह का तीन हासिल एक, सात और एक आठ, Zero पांच, ये हो गया है। अब हमने इसे प्लस करना है, तो अगेन हमारा तरीका वही है, दशमलव के नीचे दशमलव आएगा। तो यहां भी देखो, ठीक है ना, यहां भी पॉइंट के नीचे पॉइंट आएगा, तो हमने ऐसे लिख दिया है। अब ये एट है तो एट को यहां पे लिखेंगे, क्यों? क्योंकि एट में कोई पॉइंट नहीं है तो हम ये मानते हैं कि पॉइंट इसके पीछे है, तो इसको हमने ऐसे लिख दिया है, ठीक है। अब इनको प्लस करना है तो ये एट हो गया, आठ दूने सोलह का छह हासिल एक, आठ तीन चौबीस एक पच्चीस का पांच, ठीक है ना, प्लस कर रहे हैं, आठ आठ सोलह का छह हासिल एक, आठ सोलह चौबीस एक पच्चीस और आठ आठ दो दस, तो ये हो गया है। समझ आ गया कैसे प्लस हुआ? तो इस तरह से इनको जोड़ते हैं। I hope आपको समझ आ गया होगा। अब इनका घटाना सीखते हैं। तो घटाने के लिए देखो, सबसे पहले ये संख्या ऊपर लिखो। अब इस संख्या को नीचे भी वैसे ही लिखना है जैसे मैंने बताया था, पॉइंट के नीचे पॉइंट आना चाहिए। अब ये माइनस, तो देखो यहां पे आप इन दोनों की जो संख्या है उनको बराबर करो, तो यहां पे यहां तक है, लेकिन यहां पे भी आप Zero बढ़ा दो, ठीक है ना। ये काम हम यहां भी कर सकते थे, लेकिन उसमें टाइम वेस्ट होता है। ये काम हम यहां भी कर सकते थे, ये Zero बढ़ा के, ये पॉइंट, ये Zero बढ़ा के, बात एक ही है, ठीक है ना। क्योंकि, क्योंकि देखो एक मैं आपको बात बता रहा हूं, इसको माइंड में रखना। अगर मान लो कोई संख्या है फोर पॉइंट टू, इसके नीचे मैं इसके पीछे एक Zero लगा दूं तो ये संख्या पे फर्क नहीं पड़ेगा, ध्यान रखना। एक और Zero लगा दूं अब भी कुछ फर्क नहीं पड़ा, एक और Zero लगा दूं कोई फर्क नहीं पड़ा। तो यानी कोई संख्या अगर इस तरह से है, ऐसी कोई संख्या है, तो इसके पीछे के जो Zero है इनका कोई मतलब नहीं है, आप इनको यहां से हटा सकते हो, ये केवल Zero पॉइंट टू थ्री ही रहेगा, ये ध्यान रखना, ठीक है ना। तो कहने का मतलब ये है कि इसके पीछे हम Zero लगा सकते हैं, संख्या पे भी फर्क नहीं पड़ेगा और बाकी हमें थोड़ा आसानी हो जाएगी माइनस करने में, घटाने में। तो ये दो आ गया, ये छह आ गया। अब, अब सिंपल, जैसे सिंपल घटाते हैं वैसे ही घटा रहे हैं, ठीक है। सात में से पांच गया दो और पांच में से तीन गया दो, और ये हमारा उत्तर आ गया है। अब यहां पे आप इसे देखो, इसे माइनस करना है। तो देखो पहले हमने ये संख्या लिखेंगे, अब उसके बाद मैंने क्या बताया था कि दशमलव के नीचे दशमलव आएगा, तो उसी हिसाब से हमने संख्याओं को लिखना है। अब ये हो गया है। अब यहाँ पे दो जीरो बढ़ाओ ताकि अब माइनस कर सकें, ठीक है ना। और अब जैसे घटाते हैं वैसे ही, तो यहाँ पे कैसे माइनस करेंगे, देखो यहाँ से तो कर नहीं सकते, तो हम यहाँ से इसको चार बनाएंगे, फिर ये दस होगा, फिर ये नौ बनेगा, ये दस होगा। जैसे हम हासिल लेते हैं तो दस में से दो गया आठ, नौ में से छह गया तीन, चार में से चार गया जीरो, और ये दो में से एक गया एक, ये हमारा आंसर आ गया है, ठीक है। और फाइनली हमारे पास ये क्वेश्चन है, फोर्टीन में से माइनस करना है ये। अब देखो यहाँ पे पॉइंट तो है नहीं, तो पॉइंट के नीचे पॉइंट कैसे रखें, तो उसके लिए देखो जैसे मैंने बताया था जहां पॉइंट नहीं होता है तो ये मान लो कि लास्ट में पॉइंट है। अब इस हिसाब से इस संख्या को लिखो, ये 5.618। अब इन्हें घटाना है, लेकिन उससे पहले यहाँ पे जीरो लगा दो, समझ गए ना। अब इसे घटाना है तो देखो दस में से, I hope आपको ये आता होगा कैसे माइनस करें, तो ये थ्री हो जाएगा, ये टेन हो जाएगा, फिर ये नाइन हो जाएगा, ये टेन, फिर ये नाइन हो जाएगा, ये टेन। दस में से आठ गया दो, नौ में से एक गया आठ, नौ में से छह गया तीन, तेरह में से पांच गया आठ, और ये इसका उत्तर आ गया है। ओके, तो my dear, I hope आपको समझ आया होगा कि कैसे दशमलव की संख्याओं को जोड़ना है और घटाना है। कोई भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछना, मैं आपका आंसर देने की कोशिश करूंगा पूरी। और अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि दशमलव की संख्याओं को गुणा कैसे करते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Take care.